हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आपका आपके अपने Uniks Kitchen में। हम सभी का फेवरेट डोनट आज हम इसे घर पे बनाएँगे बहुत ही आसान तरीके से। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही आसानी से ये टूट जाते हैं, बहुत ही मॉइस्ट बने हैं, मुंह में डालते ही बिल्कुल घुल जाएंगे। आप एक बार इस तरीके से डोनट को बना के देखिए, यकीन मानिए इसका टेस्ट आप भूल नहीं पाएंगे। तो रेसिपी को पूरा देखिएगा, मैंने सारे process step by step share किए हैं। डोनट प्रिपेयर करने के लिए मैंने यहाँ लिया है 50 से 60 ग्राम के करीब मैदा, 50 ग्राम पिसी हुई चीनी और हमें चाहिए ईस्ट। मैंने यहाँ ड्राई ईस्ट का यूज़ किया है। अगर आपको इंस्टेंट ईस्ट मिल जाए तो आप उसका यूज़ कीजिएगा, उसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा आता है। इस तरीके के बॉटल्स में मार्केट में बहुत ही ईजिली अवेलेबल है। नेक्स्ट मैंने यहाँ पे लिया है गरम दूध। दूध के अंदर ऐड करेंगे 2 चम्मच के करीब पिसी हुई चीनी। चीनी डालना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ईस्ट जो है वो अच्छे से फूलेगा नहीं। ईस्ट जो है वो चीनी खाता है, इसलिए चीनी ऐड करना मस्ट है। इस प्रोसेस को आप स्किप मत करिएगा। यहाँ पे मैंने 2 टेबल स्पून के करीब ईस्ट पाउडर यूज़ किया है। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। इसे अच्छे से मिक्स करके काउंटर टॉप पे लगभग 5 मिनट के लिए ढक कर रख दीजिएगा ताकि यह अच्छे से फूल जाए। नेक्स्ट प्रोसेस में मैंने यहाँ ले लिया एक बोल। बोल के अंदर सबसे पहले डालेंगे मैदा। मैदे की क्वांटिटी मैंने यहाँ 50 से 60 ग्राम के करीब ली है। शुगर पाउडर ऐड करेंगे। शुगर पाउडर आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं, लेकिन लगभग 50 ग्राम के करीब मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ, क्योंकि डोनट जो है वो मीठे ही अच्छे लगते हैं। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। जो हमने ईस्ट का घोल प्रिपेयर करके रखा था, देख सकते हैं बिल्कुल अच्छे से फूल चुका है। अब इसको थोड़ा-थोड़ा ऐड करके हम इसका एक मिक्स तैयार कर लेंगे। अच्छे से आपको मिलाना है। अगर आपको यहाँ पे क्वांटिटी कम लगे तो आप थोड़ा सा दूध भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सॉफ्ट सा डो हमें बना लेना है और इसे ढककर लगभग आधा घंटा के लिए काउंटर टॉप पे छोड़ दीजिएगा। मैं यहाँ ढकने के लिए फॉइल पेपर का यूज़ कर रही हूँ, आप चाहे तो नॉर्मल प्लेट का भी यूज़ कर सकते हैं। डोनट की फिलिंग के लिए मैं यहाँ तैयार कर रही हूँ कस्टर्ड, जिसके लिए मैंने यहाँ लिया 1 कप दूध, आधा कप चीनी पाउडर और थोड़ा सा दूध मैंने यहाँ बोल में ले लिया है। यहाँ पे मैंने लिया है टॉप्स का custard powder vanilla flavour, market में बहुत इजीली अवेलेबल है, कई फ्लेवर्स में आते हैं, तो आप अपने चॉइस के अकॉर्डिंग कोई भी फ्लेवर यूज़ कर सकते हैं। इसे रेडी करने के लिए मैंने एक पैन पहले से ही गैस पे चढ़ा रखा है। इसमें मैं ऐड करूँगी दूध। जब तक दूध गर्म होगा हम प्रिपेयर करेंगे कस्टर्ड पाउडर का घोल, जिसके लिए मैंने कटोरी में थोड़ा सा दूध निकाल रखा था। इसमें ऐड करेंगे 2 चम्मच के करीब कस्टर्ड पाउडर और इसे अच्छे से मिक्स करके एक घोल बना लेना है। ध्यान रखिएगा किसी भी तरीके की कोई गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। साथ ही मैं आपके साथ एक टिप और शेयर करना चाहती हूँ कि कस्टर्ड पाउडर को हमेशा ठंडे दूध में ही घोलना चाहिए।
यहाँ पे दूध बिल्कुल अच्छे से गर्म हो चुका है। इसमें ऐड करेंगे पिसी हुई चीनी का पाउडर। क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कस्टर्ड थोड़ा ज़्यादा ही मीठा होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। तो मैं यहाँ जो घोल बनाया था उसको इसमें ऐड कर देती हूँ। इसको डालने के बाद लगातार चलाते हुए आपको एक से दो मिनट तक कुक करना है। बहुत जल्दी कुक हो जाता है। यहाँ पे जो हम एक कस्टर्ड का घोल प्रिपेयर करेंगे वो ना तो बहुत ज़्यादा पतला होना चाहिए, नहीं बहुत ज़्यादा थिक होना चाहिए, तो इस बात का ध्यान रखिएगा। और ये लीजिए कस्टर्ड बिल्कुल रेडी हो चुका है, जिसे मैंने एक बोल के अंदर निकाल लिया है। इसे ठंडा होने के लिए काउंटर टॉप पे रख देंगे और चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। आधा घंटा हो चुका है और आइए चेक कर लेते हैं कि डो की क्या पोजीशन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं डो काफ़ी अच्छे से रेडी हो चुका है। अब मैं इसे एक बड़ी सी प्लेट में निकालूँगी और इसे एक बार दोबारा अच्छे से गूँथ कर एक सॉफ्ट डो प्रिपेयर करेंगे। तो मैं इसे प्लेट के अंदर निकाल लेती हूँ और इसमें डालेंगे एक चम्मच के करीब बटर। तो यहाँ पे मैंने होममेड बटर का यूज़ किया, आप चाहे तो नॉर्मल अमूल का बटर भी यूज़ कर सकते हैं। ध्यान रखिएगा सॉल्टेड नहीं होना चाहिए। और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। बटर डालना बहुत ज़रूरी है क्योंकि ये जो है, जो डो का फर्मेंटेशन का प्रोसेस होता है उसे कहीं ना कहीं तोड़ देता है। और, और इसे हमें रब करते हुए लगभग पाँच से दस मिनट का टाइम लगाकर अच्छे से एक सॉफ्ट सा डो प्रिपेयर करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बिल्कुल गीला हो चुका है बटर ऐड करने से। तो आप इसमें सूखा मैदा ऐड करके इसका डो बना सकते हैं। लगभग दो से तीन चम्मच के करीब मैदा यहाँ यूज़ होता है इसे रेडी करने में। इसे मिलाते हुए थोड़ा-थोड़ा करके आप मिलाते जाइएगा और इसे अच्छे से हाथ से रब करते हुए आपको गूँथना है। बिल्कुल जैसे हम रोटी का आटा गूँथते हैं सेम वैसे ही गूँथना है। पहले आपको ये बहुत ज़्यादा स्टिकी लगेगा, लेकिन जैसे जैसे आप गूँथते जाएंगे बिल्कुल सॉफ्ट होता जाएगा। पाँच से दस मिनट के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने एक सॉफ्ट सा डो प्रिपेयर कर लिया है। इससे हम दो बराबर हिस्सों में बांट लेंगे। आपने देखा मैंने पहले चकले के ऊपर थोड़ा सा मैदा डाल दिया है, जिससे इसे बेलने में बहुत आसानी होती है। बाद में मैदा नहीं ऐड करिएगा। तो इसे हम एक मीडियम साइज़ की रोटी का शेप देंगे। थिकनेस आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे मिनी डोनट्स बनाऊंगी, तो जिसके लिए मैंने यहाँ पे नॉर्मली जो हमारे घर में ग्लासेस यूज़ होती हैं उसका इस्तेमाल किया है। आप चाहें तो आपके पास अगर कोई कुकीज़ कटर अवेलेबल हो तो आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ ग्लास से इसको सर्किल का शेप दूंगी। उसके बाद किसी भी बॉटल के आपके पास कैप अवेलेबल हो तो उसे आप बीच में कट करके डोनट का शेप दे सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ईजिली ये हो जाता है प्रोसेस। और सेम प्रोसेस से हम सारे डोनट को प्रिपेयर कर लेंगे।
डोनट बनाते समय जो बचे हुए आटे हैं, उनको आप दोबारा रोटी का शेप दे करके और भी डोनट प्रिपेयर कर सकते हैं। डोनट की जो साइज़ है, आप अपने अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आप चाहे तो बड़े आकार के donuts बना सकते हैं। मैंने यहाँ मिनी donuts बनाए हैं, जो कि बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद आते हैं। यहाँ पे डोनट बिल्कुल रेडी हैं। चलिए करते हैं इनको फ्राई, जिसके लिए मैंने पहले से ही एक कढ़ाई गैस पे चढ़ा रखी है और उसमें मैंने ऐड किया है घी। आप चाहे तो इसे रिफाइंड ऑयल में भी फ्राई कर सकते हैं। और घी बिल्कुल अच्छे से गर्म है, इसमें एक एक करके मैं डोनट ऐड करूँगी। एक साथ ज़्यादा डोनट नहीं ऐड करिएगा, दो से तीन काफ़ी है। और इन्हें हम मीडियम टू लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे ताकि डोनट जो है वो अंदर तक अच्छे से पक जाए। डोनट फूल कर ऊपर आ जाते हैं। जब डोनट एक साइड से अच्छे से सिक जाए उसके बाद ही उन्हें पलटिएगा, नहीं तो डोनट टूट सकते हैं। साथ ही काफ़ी केयरफुली इसे फ्राई करिएगा क्योंकि घी जो है काफ़ी गर्म होती है। और इन तैयार डोनट को एक प्लेट के अंदर निकाल लेंगे और सेम प्रोसेस से सारे डोनट को हम फ्राई कर लेंगे। और यहाँ पे सारे donuts बन के बिल्कुल तैयार हैं। चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। डोनट के लिए जो हमने कस्टर्ड प्रिपेयर किया था वो बिल्कुल ठंडा हो चुका है। एक स्पून की हेल्प से इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि किसी भी तरीके का कोई लम्स ना हो। यहाँ पे आप देख सकते हैं बिल्कुल डाइल्यूट है, बहुत ज़्यादा थिक नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। और यहाँ पे डोनट भी बिल्कुल गरम-गरम है। कस्टर्ड को एक सिरिंज के अंदर भर लेंगे। ये सिरिंज मेडिकल स्टोर पे बहुत इजीली मिल जाती है। आगे की नीडल निकाल दीजिएगा। उसके बाद ऊपर खींचते हुए कस्टर्ड को इसके अंदर फिल कर लेना। थोड़ा-थोड़ा करके सारे donuts के अंदर इसे हमें फिल कर लेना है। इससे donuts जो है वो बहुत सॉफ्ट और मॉइस्ट बनते हैं, तो इस प्रोसेस को स्किप मत करिएगा। और सेम प्रोसेस से मैंने सारे donuts को अच्छे से कस्टर्ड के साथ फिल कर लिया है। नेक्स्ट प्रोसेस में मैंने यहाँ लिया है sugar coated rainbow ball. Chocolate vermicelli market में बहुत इजीली अवेलेबल है। केक के डेकोरेशन के लिए मोस्टली यूज़ किए जाते हैं। और मैंने यहाँ पे लिया चॉकलेट सिरप, आप किसी भी ब्रांड का ले सकते हैं। एक एक डोनट को इसमें डिप करते जाना है और अच्छे से डिप करने के बाद इसे शुगर कोटेड रेनबो बॉल से कोट कर लेना है। बहुत ही ईजिली ये कोट हो जाते हैं, साथ ही ये बहुत ही प्यारे लगते हैं। अगर आपके पास शुगर कोटेड बॉल्स नहीं हो तो नॉर्मली आप भुनी हुई मूंगफली को कूट कर एक दरदरा सा पाउडर बना लीजिए, उससे भी कोट कर सकते हैं। बादाम, पिस्ता, जो भी आपके पास अवेलेबल हो उससे भी हम इसे बहुत ईजिली कोट कर सकते हैं। नहीं तो नॉर्मल शुगर पाउडर लीजिए और उससे भी आप डोनट को कवर करके बहुत ही ब्यूटीफुली डेकोरेट कर सकते हैं। और सेम प्रोसेस से दूसरे डोनट को चॉकलेट सिरप से कोट करके चॉकलेट वर्मिसिली के साथ हम कोट कर लेंगे। सेम प्रोसेस से हम सारे डोनट को रेडी करेंगे।
यहाँ पे मैं एक डोनट को आपको पिस्ता और बादाम के पाउडर के साथ कोट करके दिखा रही हूँ। बहुत ही इजीली कवर हो जाते हैं, साथ ही बहुत टेस्टी लगते हैं। तो अगर आपके पास शुगर बॉल्स, चॉकलेट वर्मिसेली ना हो तो आप इससे भी डोनट को इजीली कवर कर सकते हैं। और इस तरीके से मैंने सारे डोनट को प्रिपेयर कर लिया है। डोनट पटके तैयार हैं, करते हैं इनको सर्व। और ये लीजिए टेस्टी टेस्टी यमी डोनट्स बनके बिल्कुल तैयार हैं। आई होप आज की रेसिपी आपको अच्छी लगी होगी। आप भी इन्हें ज़रूर बना के देखिएगा। अगर आज की रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। फिर मैं मिलती हूँ एक नई वीडियो में एक नई इंटरेस्टिंग रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care everyone and bye bye.